आज की रेसिपी भी बहुत ज़्यादा है फ्रेंड्स क्योंकि देखिए आज विंटर स्पेशल आवला की रेसिपी बनाने जा रही हूँ और आवला में क्या-کیا एप्लिकेशन है क्या-क्या फायदे है यह आप सभी को पता है फिर भी 2-3-4 एप्लिकेशन है जो most important है सबसे पहले तो आखों को बालो को और हमारी स्कीन को बहुत ज़्यादा फायदे मन है ये आवला खाने से आखों की रोशनी बढ़ाता है, बालों में हैर फॉल की प्रॉब्लम सॉल होती है, स्कीन हमारी चमकदार होती है और जैसी छोटी बीमारी है न ये, सर्दी, जुकाम, खासी और दमाय सी छोटी वाली जो बीमारी है उसको भी आवला खाने से राहत मिलती है अब आवले को तो मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है अब हमको ना यहाँ पे नॉन स्टिक का बरतन नहीं, लोहे की कडाई नहीं अलूमीनेम का भी बरतन यूज़ नहीं करना है, स्टील का ही बरतन यूज़ करना है तो इसमें मैंने यह सेकेंड इंग्रीडियन्स है, एक कटोरी भर कर मैंने यहाँ पे गुड़ डाला है तो गुड़ को आपको ऐसा ही छोड़ना नहीं है, उसको ना ऐसा चलाईए, लोफ लिम पर, क्योंकि नीचे से ना यह चिपकता है तो देखिए, गुड़ बहुत अच्छी तरह से आपको मेल्ट करना है, और गुड़ में बहुत ज़्यादा आईरन होता है, थंडी के सीजन में थोड़ा थोड़ा गुड़ हमें खाना चाहिए तो देखिए, आगे बहुत ही बड़िया सी हल्दी रेसिपी बनने वाली है, यहाँ तक वीडियो देख लिए फ्रेंट्स, आगे भी देख लीजिए, और अगर आप न्यू है यहाँ पर मेरा रेसिपी देखने के लिए, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए फ्लेम पर पकाएंगे, तो जब हम इसको पकाते हैं, तो थोड़ा सा भी यह मॉइस्ट हो जाएगा, इसमें पानी छोड़ देगा, यह गुड़ है ना, पानी छोड़ने के बाद यह जो आवला है, ग्रेटेड आवला, इसी में अच्छे से पक जाएंगा, तो देखिए, म हमारा यह जो मुरब्बा है, अच्छे से पक जाता है, तो देखिए, इस तरह से कम से कम, तेरा मिनिट हो गए है, तो यह अभी भी थोड़ा गिला है, और हमको ना, इसको बहुत ज़्यादा ड्राइ नहीं करना है, थोड़ा जूसी ही रखेंगे हम, तो चलिए, एक से सकता है, तो देखिए, इस तरह से यह बन गया है, इसमें थोड़ा इलाइची पॉडर भी डाला है, फ्लेवर के लिए, आप यहाँ पर डाल चिनी का पॉडर है, यह भी डाल सकते है, और आपको ना, स्टार्टिंग में थोड़ा गुड जादा डालना है, तो लीजे, दिन इसको थोड़ा थोड़ा ही खाना है, तो लीजे, इस हेल्दी मुरब्वे को जरूर से ट्राइ करिए और लाइक कर दीजे, बाइबाइ फ्रेंड्स